Modulus function में एक इंपॉर्टेंट टाइप होती है, वो समझते हैं हम। कई बार इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं कि find minimum value of mod x minus one plus mod x minus two plus mod x minus three plus mod x minus four plus mod x minus five plus mod x minus six plus mod x minus seven plus mod x minus eight, और हो सकता है मॉड x minus one, ये आपने देखे होंगे, mod two x minus one, mod three x minus one, mod four x minus one, up to mod hundred x minus one, हो सकता है फिफ्टी एक्स माइनस वन हो, mod x minus one, mod two x minus one, mod three x minus one, mod four x minus one up to mod hundred and nineteen x minus one, या mod x minus one, mod two x minus one. जब भी कभी इस तरह के क्वेश्चंस आए, i equal to one two, मान लो मैं यहाँ टू हंड्रेड ले लूँ, summation x i minus one, ऐसे कई सारे आपको क्वेश्चंस मिल सकते हैं। इन क्वेश्चंस में आपसे अगर मिनिमम वैल्यू पूछी जाए, देखिए मॉड फंक्शन में मिनिमम ही पूछा जाएगा, मैक्सिमम इसका डिफाइंड नहीं हो, इनफाइनाइट तक जाएगा, और आपको भी पता है ये किस कंसेप्ट पे बेस्ड है। तो मैं एक एक करके आपको इन क्वेश्चंस को बताता हूँ। टू थ्री क्वेश्चन से आपके कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे और फिर आपको इस तरह के क्वेश्चन में प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब बात आती है कि according to examination point of view ऐसे क्वेश्चंस में क्या करना चाहिए। आप लोगों ने ये भी पूछा कि सर इस तरह के क्वेश्चंस आए तो क्या करना चाहिए। देखिए मैं अभी आपको इसका सॉल्यूशन दूंगा तो आप समझ जाएंगे। इस तरह के क्वेश्चंस में कई बार टाइम बहुत लग जाता है, तो टाइम कंज्यूमिंग क्वेश्चन होते हैं। टाइम कंज्यूमिंग क्वेश्चंस कभी भी एग्जाम में फेवरेबल क्वेश्चंस नहीं हो सकते, क्योंकि अगर आप चाहते हैं कि आपका एक अच्छा स्कोर आए तो आपको पहले वो क्वेश्चन देखना है जो कम टाइम में आप जल्दी कर सकते हैं, फिर उसके बाद इन क्वेश्चंस पे जाना है। तो इनके कंसेप्ट समझना जरूरी है। एक बार कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। और मैं बहुत ही सिंपलेस्ट वे में आपको वो लॉजिक बताऊंगा, वो ट्रिक जिससे आप मिनिमम टाइम में कर पाएंगे, पर मिनिमम टाइम भी थोड़ा सा लगेगा। वो टाइम जो कि मैं आपको सिंपलेस्ट वे में बता रहा हूं, तो भी आप देखेंगे टाइम कैसे लगता है, तो आप समझ पाएंगे। और इन क्वेश्चन का बेसिक कंसेप्ट क्या है वो बता देता हूं। सबसे पहले एक बात समझिए, ये पूरा कंप्लीटली मॉड पे मॉड पे बेस्ड है। वन टू थ्री क्वेश्चंस ये लिखे हैं, वन टू थ्री फोर, इसमें से आप जरा एक एक करके वन बाय वन समझेंगे तो पूरे सेशन को एंड तक देखेंगे तो आपको सारे डाउट, सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे। क्योंकि ये क्वेश्चन काफी सिंपल है, इसमें मॉड में x minus one x minus two है, यहां पर x के साथ कोफिशिएंट भी है। अच्छा, इस क्वेश्चन में भी मैं इसको जनरलाइज कर सकता हूं, x minus one x minus two three x minus four, अब suppose mod x minus fifty, ऐसे कोई भी क्वेश्चन। तो जो मैं आपको टेक्निक बता रहा हूं वो एक जनरल टेक्निक है, कंसेप्चुअल टेक्निक है, लॉजिकल टेक्निक है। अगर आप इस टेक्निक को फॉलो करेंगे तो आप क्वेश्चंस को बहुत इजी वे में सॉल्व कर पाएंगे। अब बात करता हूं कि इन क्वेश्चंस को करना कैसे चाहिए। तो सबसे पहले बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन से अगर हम स्टार्ट करेंगे तो क्लियरिटी भी आएगी और आप क्वेश्चन इजी हैंडल कर पाएंगे। तो नंबर वन अगर क्वेश्चन की बात की जाए कि इसको क्या करेंगे, तो मैं आपको इसको ग्राफिकल कंसेप्ट से समझाऊंगा जिससे आपकी अंडरस्टैंडिंग बढ़े, साथ में मेथड भी।
अब सबसे पहले मैं बात करता हूं कि मॉड फंक्शन का बेसिक फंडा क्या है। देखिए, अगर मॉड x लिखा हो, जो मैंने आपको मॉड के अलग से भी कंसेप्ट बताए हुए हैं, अगर मॉड x लिखा है तो मॉड x में क्या होगा, x if x is greater than equal to zero minus x if x is less than zero. अच्छा, इसमें हमारा कंसेप्ट ये कहता है कि मॉड का रिजल्ट कभी निगेटिव नहीं होता, पर ये निगेटिव इसलिए लगा है कि निगेटिव और निगेटिव मिलके पॉजिटिव हो जाए। Suppose mod x minus one हो तो क्या होगा, तो x minus one होगा if x is greater than equal to one, minus x minus one होगा if x is less than one, right. इसी कंसेप्ट पे बेस्ड है, इनके ब्रेकिंग पॉइंट को ढूंढना पड़ता है। तो अब एक बात याद रखिए कि अगर हम y equal to mod x की बात करें तो इसका डोमेन होता है रियल नंबर, और जब रेंज की बात करते हैं तो रेंज होता है जीरो टू इनफाइनाइट, यानी इसका मिनिमम वैल्यू होता है जीरो, मैक्सिमम इनफाइनाइट तक जाता है। तो आपसे इसका मिनिमम पूछा है, पर अगर आपसे इसका मैक्सिमम भी पूछे तो आगे पक्की बात है ऐसा लिखा होगा। अब जो चीज आपकी आज मिनिमम है वही चीज आपकी मैक्सिमम भी बन सकती है, राइट, वही चीज आपकी मैक्सिमम भी बन सकती है। ये बेसिक इसका कंसेप्ट है। तो इस कंसेप्ट को आपको समझना पड़ेगा कि हम इसी कंसेप्ट पे क्वेश्चंस करते हैं। अब जैसे कि अगर मैं बोलूं आपसे ये क्वेश्चन के नंबर वन क्वेश्चन की बात करूं कि इस क्वेश्चन को मैं कैसे सॉल्व करूंगा, तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का जो मेरा टेक्निक या जो मैं बताऊंगा आपको वो समझिएगा कि अगर मान लीजिए ये केवल ऐसा होता मॉड x minus one तो क्या करते, तो आपको पता है इसका ब्रेकिंग पॉइंट होता वन और ये वन पे ब्रेक हो जाता, तो ये वन पर टर्न होता, ये इसका बेसिक फंडा है। पर अगर तो इसका मतलब वन से पहले अगर मैं इसके नेचर की बात करूं तो आगे निगेटिव लगेगा, और वन के बाद बात करूं या greater than equal to one तो ये पॉजिटिव हो जाएगा। तो हमें एक्चुअल में इसको ओपन करना होता है और इसकी मिनिमम और मैक्सिमम वैल्यू हमेशा ब्रेकिंग पॉइंट पे ही मिलेगी। मॉड है इसलिए मिनिमम मिलेगी, पर आगे माइनस लगा दो तो मैक्सिमम भी हो सकती है। तो आप इस बात को समझिए कि अगर मान लीजिए क्वेश्चन ऐसा होता, ये सिंगल फंक्शन आप बहुत इजीली बता पाते हैं, पर मान लीजिए कि क्वेश्चन ऐसा होता, ये जो लिखा है वही ले लेते हैं, एक अच्छे क्वेश्चन से स्टार्टिंग करते हैं कि अगर हम देखें तो इसकी ब्रेकिंग पॉइंट वन से लेके एट तक होने वाली है। यहां पर इस कंसेप्ट को आप बहुत यूज करेंगे सिग्मा एन को, और इसी से मैं आपको टेक्निक भी बताने वाला हूं। N into n plus one by two, right. अगर हम समझें कि x की वैल्यू, अगर इसको हम ग्राफिकली समझें तो क्या कंसेप्ट है वो देखिएगा जरा, और बहुत अच्छे से समझिएगा कि अगर हम इसको समझें तो कुछ ऐसा होगा कि इसको यहां पर ऐसा समझें, मैं ग्राफ से और मैक्सिमम मिनिमा से भी बताऊंगा, इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग फंक्शन से। इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग फंक्शन क्या होता है, ये सारे कंसेप्ट थोड़ा रिवाइज कर रहा हूं। If f dash x greater than zero तो increasing, f dash x less than zero हो तो decreasing, f dash x less than zero हो तो decreasing, f dash x greater than zero हो तो इंक्रीजिंग। तो अगर मान लीजिए आपने इनपुट देना चालू किया और डिक्रीजिंग से इंक्रीजिंग पे जा रहा है तो मिनिमा छोड़ जाएगा, इंक्रीजिंग से डिक्रीजिंग पे जा रहा है तो इसका मतलब मैक्सिमा छोड़ जाएगा। इस कंसेप्ट को हम यहां पर यूज करने वाले हैं और यही एक सबसे सिंपल टेक्निक होती है जिससे आप क्वेश्चन को इजीली कर पाए। अब जैसे इस क्वेश्चन में अगर हम देखें तो हमारे पास एट ब्रेकिंग पॉइंट है, one two three four five six seven. जैसे ये वन ले लिया, टू ले लिया, थ्री ले लिया, फोर फाइव सिक्स, और फिर मैं आपको अभी जरूर आपको लगेगा इसमें कि मैं आपको जो समझा रहा हूं वो टाइम लेके समझा रहा हूं, क्वेश्चन सॉल्विंग में टाइम लगेगा, पर जैसे ही एक बार समझ में आ जाएगा तो उसकी शॉर्ट टेक्निक बताऊंगा। पर क्योंकि अगर मैं ये नहीं बताऊंगा तो आपको ये कंसेप्ट क्लियर नहीं हो पाएगा कि इस क्वेश्चन की एक्चुअल अप्रोच क्या है, एक्चुअल कंसेप्ट क्या है। तो इसलिए इसमें अभी आपको थोड़ा टाइम जरूर लगेगा। एक बार मैंने जैसे ही कंसेप्ट बता दिया तो इसकी शॉर्ट ट्रिक्स पर आ जाऊंगा कि किस कंसेप्ट पे बेस्ड है। यस, अब मान लीजिए कि अभी मैं बिना डिफरेंशिएशन के कर रहा होता तो क्या होता। सबसे पहले अगर मैं ठीक ठीक जीरो रख दूं, जीरो रखना आसान है हमारे लिए, तो अगर मैंने जीरो रखा तो one two three four five six seven eight मिलेगा, तो इसका मतलब वन से लेके एट समेशन तक मिलेगा, यानी जिसे सिग्मा एन या eight into eight plus one by two, यानी आपको थर्टी सिक्स मिला। तो जब x की वैल्यू जीरो थी तो ये थर्टी सिक्स हो गया, राइट। फिर वन रखेंगे तो क्या होगी वो देखते हैं। जब हम यहां पर वन रखेंगे, समझना बहुत ध्यान से, और एट तक जाएंगे, जब हम वन रखेंगे, इस कंसेप्ट को आपने समझ लिया तो वो जो क्वेश्चन है x minus one, two x minus one, three x minus one, hundred x minus one बहुत जल्दी कवर हो जाएगा। तो आपने जैसे ही वन रखा तो ये जीरो, ये वन, ये टू, ये थ्री, अप टू सेवन तक मिलेगा, राइट। तो seven into seven plus one by two जब आप करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, seven into eight by two, यानी फोर टाइम कैंसिल, राइट। यहां पर ये हो गया seven into eight by two यानी ट्वेंटी एट, वैल्यू कुछ कम हुई, ये देखिए डिक्रीजिंग की तरफ जा रहा है। फिर ये क्लियर है बात। अब आप जब टू रखेंगे, ध्यान रखना अब यहां पर थोड़ा सा कंसेप्ट लगेगा क्योंकि ब्रेकिंग पॉइंट ले रहे हैं। जब ठीक टू रखेंगे तो यहां वन मिलेगा और यहां पर one two three four five six मिलेगा। तो वन टू, अब ये टेक्निक्स हैं जिनको हमें टाइम सेव करना है क्योंकि बीच में आपको जीरो मिल गया, six into six plus one by two three time, तो twenty one plus one twenty two, यानी टू पर आपको ट्वेंटी टू मिला।
राइट। जब आप ठीक थ्री रखेंगे तो क्या होने वाला समझिएगा। अब जब आपने इसमें थ्री रखा तो देखिए क्या होगा। इस तरह के क्वेश्चंस अक्सर जेई जैसे एग्जाम से मिल सकते हैं, या आप प्रिपरेशन कर रहे हैं कोई भी एग्जाम की, अच्छे एग्जाम की, तो ऐसे क्वेश्चंस आपके लेवल को डेवलप करते हैं। अब देखिए जब आपने मान लीजिए थ्री रखा, ठीक, तो थ्री रखा तो ये टू, ये वन, ये ठीक जीरो। अब यहां से देखिए वन से लेके फाइव तक स्टेप सेव करिए, फाइव, ये थ्री हो गया, ये थ्री हो गया, कहीं पर ध्यान रखिएगा, और ये five into five plus one six by two, ये three, fifteen plus three eighteen, तो थ्री पे आपको मिला एटीन। ठीक है, थोड़ा ग्राफ को ऐसा खींच लेंगे हम अब, या यहां कर लेंगे थोड़ा, ये हो गया एटीन मान लीजिए। अब मैं ठीक फोर रखूं, क्योंकि देखिए ये एट तक का है, जब हंड्रेड तक का आएगा तो उसमें क्योंकि पॉइंट्स बहुत करीब होंगे, तो इसलिए इस कंसेप्ट से आपको क्वेश्चन इजीली बनेगा। अब मान लीजिए आपने रखा फोर, तो फोर रखा तो one plus two plus three मिला, सॉरी बात एक ही है, three plus two plus one मिला, फोर पे ये जीरो हो गया, वन से लेके फोर तक मिला, तो यानी ये हो गया कितना, four into four plus one, यानी four into five by two, ये हो गया टेन, फिफ्टीन, सिक्सटीन। फोर पे ठीक आपको सिक्सटीन मिला। अब आपने रखा फाइव, ठीक है, अब आपने जब फाइव रखा तो ये मिला कितना, ध्यान दीजिएगा, five minus one, four, three, two, one, बिल्कुल सेम रिजल्ट होगा, जीरो, फिर वन, टू और थ्री, यानी यही सेम रिजल्ट हुआ, तो फिर सिक्सटीन मिल गया फाइव पर भी। आपको समझ में आ रहा होगा वैल्यू कम होती जा रही। फिर जब आपने यहां पर फिर आपने जब यहां पर सिक्स रखा होगा तो क्या होगा, देखिए जब आप सिक्स रखेंगे तो फिर समझिएगा, five four three two one, one plus two, right, ये कितना हो जाएगा nine, twelve, fourteen, fifteen, fifteen plus three eighteen, यानी सिक्स पर आपको ये एटीन मिला। अब ये बढ़ना चालू हो गया। अब इसके बाद बनाने की जरूरत नहीं, तो आप बहुत जल्दी मिडिल मोस्ट पॉइंट पे पहुंचना होता है, बस सिंपल लॉजिक है, कम होते होते कितना जाता है। मान लीजिए कि अगर आप सेवन रख रहे होते तो ये मिलता सिक्स, ये मिलता फाइव, ये मिलता फोर, ये मिलता थ्री, ये मिलता टू, ये मिलता वन और ये मिलता आखिरी में वन। तो फिर वही हो जाता six into six plus one seven by two plus one, ये थ्री, ट्वेंटी वन यानी ट्वेंटी टू, राइट, ये ट्वेंटी टू। और ऐसे ही ठीक एट रखते तो एट माइनस एट जीरो, तो ये हो जाता ट्वेंटी एट। यानी अब अगर हम ग्राफ को समझें तो कुछ ग्राफ ऐसा बना, ये बना ग्राफ। अब इसकी ये मिनिमम वैल्यू आ गई कितनी, इसकी मिनिमम वैल्यू आ गई, मिनिमम वैल्यू सिक्सटीन एट, अब फोर भी बोल सकते हो, फाइव भी बोल सकते हो, तो ये इसकी मिनिमम वैल्यू हुई।
राइट, ये इसकी मिनिमम वैल्यू हुई। तो अगर आपसे इस क्वेश्चन में बोला, आप जैसे क्योंकि इस बार जेई के एग्जाम में इंटीजर टाइप क्वेश्चंस भी है जिसमें इंटीजर आंसर देना है। अब आपसे अगर इस क्वेश्चन में पूछा जाए कि if f x equal to this and minimum value of this function is m, find the value of m, तो आप बोलते हैं सिक्सटीन। हो सकता है आपसे पूछे रूट ऑफ m, तो रूट सिक्सटीन का आप बोलते हैं फोर। अच्छा, इंटीजर टाइप वैल्यू में कोई जरूरी नहीं कि वो जीरो टू नाइन इंटीजर ही हो, कुछ भी हो सकता है, वन पॉइंट सिक्स भी आंसर हो सकता है, टू पॉइंट नाइन भी हो सकता है, राइट, थ्री हंड्रेड भी हो सकता है, यानी आंसर इंटीजर के टर्म में मिलने वाला है। तो अब यहां पर हम समझें कि ये इस तरह के क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि आपने इसकी मिनिमम वैल्यू बता दी, कंसेप्चुअल भी बता दी। यही कंसेप्ट हर क्वेश्चन में अप्लाई होता है और आपको स्टार्टिंग से एंड तक नहीं रखना, पर पहला क्वेश्चन मैंने इतना इसलिए लिया कि इससे आपका एक जो कंसेप्ट बिल्ड होगा, अगले क्वेश्चन में हम डायरेक्ट मिडिल मोस्ट पे जाएंगे। जैसे कि मुझे ये पता है कि थर्टी सिक्स ठीक जीरो रखने पे आ रहा है या वन रखने पे वन रखने पे ट्वेंटी एट आ रहा है, तो इसका मिडिल मोस्ट है फोर्टीन, यानी जिस पर फोर्टीन के बाद या फोर्टीन के पहले इसका नेचर में चेंज होगा, हमें वो इंटीजर ढूंढना होता है। वो एक चीज समझिएगा। तो ये इसका बेसिक फंडा हुआ। अब इसको हम थोड़ा सा मैक्सिमा मिनिमा के कंसेप्ट से समझें, क्योंकि अगले क्वेश्चन आप वैसे ही कर पाएंगे। तो अब देखिए, मान लीजिए कि क्वेश्चन आपको ऐसा आया, यही क्वेश्चन को समझें कि आपने सबसे पहला केस लिया x less than equal to one. ध्यान दीजिएगा, ये डिक्रीज हो रहा है, ये इंक्रीज हो रहा है, राइट। यहां पर एफ डैश एक्स जीरो रहा होगा और ये फिर इंक्रीज होना चालू हो गया। तो हमें बस ये देखना है कि कहां पर डिक्रीज खत्म हो रहा है और कहां से इंक्रीज स्टार्ट हो रहा है, वो पॉइंट निकाल लिया और उस पॉइंट को हम बोलेंगे पॉइंट टर्निंग पॉइंट्स, और उस पॉइंट पर हम मैक्स या मिनिमा बता सकते हैं, जो हमने कंसेप्ट एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव में सीखा है, जो मैंने आपको बेसिक छोटी छोटी चीजें बताई। यानी यहां पर इंपॉर्टेंट बात यह है। तो अगर आपने मान लीजिए लिया x less than one, तो सपोज आपने x less than one लिया, तो इन सब का नेचर मैंने कई बार बताया था, x less than one जब लेंगे तो ये मान लीजिए कि वन मतलब जीरो, तो ये निगेटिव, तो इसका नेचर निगेटिव, यानी आपको लॉजिकली सबके आगे निगेटिव मिलेगा। अब मैं आपको कंसेप्चुअली बताता हूं, यानी ऐसा मिलेगा, राइट। ये रियल लाइन कंसेप्ट मैंने इक्वेशन के समय बताया था, हमेशा बताया हुआ सबके आगे। तो इसका मतलब लॉजिकली ये मिला माइनस ऑफ एट एक्स, और ये सब प्लस हो जाएंगे तो one plus two plus three plus four plus eight, ये हो जाएगा अप टू थर्टी सिक्स। अब मैं जो चीज समझाना चाहता हूं, सोचिए यहां पर अगर डिफरेंशिएशन करते तो मिलता minus eight less than zero, यानी लेस देन वन पर ये डिक्रीजिंग है, निगेटिव है। तो फिर मैंने रखा वन से बड़ा, ये सब करना नहीं है, समझाने के लिए बता रहा हूं, टू से छोटा, ये पॉजिटिव हुआ, बाकी सब निगेटिव हो गए। आप सोचिए, अब कांस्टेंट जब डिफरेंशिएशन करते हैं तो हमें कांस्टेंट से मतलब नहीं है, हमारा मतलब कांस्टेंट से नहीं होता, हमें केवल वेरिएबल देखना है। तो अब हम ना भी लिखें तो ये पॉजिटिव हुआ, बाकी सब निगेटिव हुए। टोटल आठ फैक्टर है, ये दो एक्स कैंसिल हो गए, तो एक तरह से मुझे अगली बार में f x minus six x plus something मिल रहा होगा। मुझे उससे कोई मतलब नहीं, क्या ये शॉर्ट तरीके बता रहा हूँ। एफ डैश एक्स पे आया तो फिर माइनस सिक्स अभी भी डिक्रीजिंग चल रहा है। जब आपने टू से बड़ा लिया और थ्री से छोटा तो ये दो निगेटिव पॉजिटिव हो गए, ये दो इसको कैंसिल कर देंगे तो आपको माइनस फोर एक्स मिला, राइट। फिर निगेटिव मिला, यानी अभी भी ये डिक्रीजिंग पे चल रहा है। फिर आपने थ्री से बड़ा लिया और फोर से छोटा, जैसे ही थ्री को क्रॉस किया ये तीन पॉजिटिव हो गए, ये तीन निगेटिव उसको कैंसिल कर देंगे, यानी आपको माइनस ऑफ टू एक्स मिलने वाला है। फिर डिफरेंशिएट किया, फिर निगेटिव मिला। अब जब आपने फोर से बड़ा लिया, फाइव से छोटा लिया, यानी आपने इसको क्रॉस किया, जैसे ही इसको क्रॉस किया ये फोर निगेटिव ये फोर निगेटिव कैंसिल, यानी यहां पर एक तरह से देखें तो एफ एक्स मुझे कांस्टेंट मिल गया। कांस्टेंट मिल गया मतलब अगर लॉजिक से देखें तो हम यहां बोल सकते हैं x खत्म ही हो गया, क्योंकि चार बार आपको समझ में आ रहा होगा, मैं यहां लिख नहीं रहा हूं, पर ऐसा लॉजिक ये है कि जब हम ये कंडीशन लिखते हैं तो इनके नेचर्स को ओपन करना है, जो मॉड में मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था। तो आप समझिए कि ये भी निगेटिव मिला, मतलब ये पॉजिटिव हो गया, ये पॉजिटिव हो गया, ये भी पॉजिटिव हो गया, पर ये बात के निगेटिव मिले। तो एक तरह से हम ऐसा बोल सकते हैं कि minus one, minus two, minus three, minus four मिला, यहां पर plus five, plus six, plus seven, plus eight मिला, राइट। ये हो गया seven plus two nine plus one ten, minus का टेन मिला, और ये कितना हो गया fifteen plus twenty one twenty six, तो एक तरह से सिक्सटीन मिला। तो इस केस में सिक्सटीन मिला, और यहां पर एफ डैश एक्स करेंगे तो जीरो, यानी फर्स्ट डेरिवेटिव यहां पे जीरो, यानी ये टर्म पूरा कंप्लीट पीक पे आ गया, इसलिए ये मिनिमम वैल्यू पे है। अब जब मैंने फाइव से बड़ा लिया और सिक्स से छोटा, तो यहां तक के पॉजिटिव हो गए, ये निगेटिव, तो तीन पॉजिटिव तीन निगेटिव तीन पॉजिटिव से कैंसिल, तो एक तरह से टू एक्स तो बचेगा, राइट, टू एक्स तो बचेगा। और यहां मैंने जैसे ही डिफरेंशिएट किया तो प्लस टू मिला, यानी ग्रेटर देन जीरो, तो ये निगेटिव से पॉजिटिव हुआ, इसका मतलब डिक्रीजिंग खत्म हो गया। लॉजिक क्लियर है, यहां पे जाके डिक्रीजिंग खत्म हो गया, अब इंक्रीजिंग स्टार्ट हो रहा है, यानी मॉड फंक्शन के लिए हमें फोर और फाइव ये मिल गया। फोर पे क्योंकि ठीक जीरो हो रहा था तो टर्न था, इसलिए हमने बोला कि फोर पर मिनिमम है और वो उस समय सिक्सटीन है क्योंकि कांस्टेंट है। तो अब आपको इतना नहीं करना होता जब क्वेश्चन बहुत बड़ा होता है, आपको बस ये देखना है, और वो भी मैं आपको उसकी टेक्निक बता रहा हूं कि आपको मिडिल मोस्ट देखना। जैसे आपको पता है इसका सम अट्ठाईस हो रहा है तो चौदह के बाद कहां पर मिलेगा, बस ये देखना होता है, जो मैं आपको अगले क्वेश्चन में समझाऊंगा। तो लॉजिक ये हुआ कि आपको ये देखना है कि डिक्रीजिंग जहां खत्म हो रहा है और जहां से इंक्रीजिंग स्टार्ट हो रहा है वहीं पर हमको पॉइंट ऑफ मिनिमा मिलने वाला है, और उस वैल्यू को पुट कर दोगे तो आपको मिनिमम वैल्यू मिल जाएगी। यानी फंडामेंटली या लॉजिकली ये इसका एक सिंपल सा कंसेप्ट है जो मैं आपको समझाना चाहता हूं। तो इस क्वेश्चन को भी आपने समझा होगा अच्छे से और लॉजिक भी समझ में आ गया होगा। और बड़ा क्वेश्चन मैं आपसे अभी श्योर हूं कि जितना टाइम में ये समझाया उससे बहुत कम टाइम में समझा दूंगा, क्योंकि मैंने आपको टेक्निक समझा दी और उस टेक्निक को फॉलो करना है कि अप्रोक्सीमेट तक कैसे पहुंचेंगे, ये एक चीज समझनी जरूरी है। अब मान लीजिए कि इसमें बढ़ाता जाओ, ये सबसे इजी होते हैं, इसमें मान लो मैं फिफ्टी तक लिख दूं, सिक्सटी तक लिख दूं, तो मिनिमम कैसे बताएंगे ये आपको देखना होता है। तो एक सिंपल सा लॉजिक है, जहां पर भी प्लस माइनस कैंसिल हो गया वो देखना है आपको। तो मान लीजिए कि क्वेश्चन में ऐसा हुआ होता, थोड़ी देर के लिए सोचिए कि अगर ये क्वेश्चन ऐसा हुआ होता कि मैं ऐसा बोल दूं f x equal to mod x minus one mod x minus two mod x minus three up to mod x minus twenty, right. तो आपको भी पता है वन पर ये पॉजिटिव, फिर पॉजिटिव, फिर यानी टेन से टेन कैंसिल हो जाता। अगर ठीक मैं यहां पर x minus ten ले लूं और यहां पर ले लूं x minus eleven और यहां पर ले लूं x minus nine, तो देखिए आपको समझ में आ रहा है कि नाइन तक लॉजिकली नाइन तक ये नाइन फैक्टर निगेटिव है, यहां पर ये टेन फैक्टर पॉजिटिव है। ठीक टेन पर जाके क्या होगा कि ये दोनों आपस में, ये टेन पॉजिटिव वो टेन निगेटिव कांस्टेंट, यानी टेन पर इसका पॉइंट ऑफ मिनिमम मिल जाएगा। जैसे ही टेन रखेंगे आपको आंसर आ जाएगा। एक बार फिर समझ लीजिए इस क्वेश्चन को थोड़ा अच्छे से कि मैं आपको क्या समझाना चाह रहा हूं कि अगर क्वेश्चन ऐसा लिखा होता तो आप क्या करते। देखिए मान लीजिए कि आपको ऐसा दिया होता कि f x equal to mod x minus one, इसमें कितना भी बड़ा क्वेश्चन, ये क्वेश्चन थोड़ा इजी होते हैं, उसमें थोड़ा सा टाइम लगता है, प्लस मॉड मान लीजिए x minus twenty, बीच में मैं आपको समझाने के लिए ले रहा हूं, mod x minus nine plus mod x minus ten plus mod x minus eleven, जो आपको इस स्टेप को कम करने वाला है, राइट। अब सुनिए, अब आप इसमें बहुत सारे कंसेप्ट, बहुत सारी वैल्यू लेंगे, इन सब की जरूरत बिल्कुल नहीं है, इन सब की जरूरत बिल्कुल नहीं है। आप सीधे सीधे क्वेश्चंस को कर सकते थे। कैसे, देखिए अगर मैं कंसेप्चुअली समझूं तो जब मैं लेस देन वन लूंगा सारे निगेटिव, ग्रेटर देन वन लिया मतलब वन से बड़ा और टू से छोटा, तो ये दो जो है मतलब ये केवल पॉजिटिव हुआ, यहां से ये निगेटिव, फिर निगेटिव मिलेगा। ऐसे ही चलते जाएं। मान लो मैं लूं नाइन टू टेन, समझना, तो जब नाइन टू टेन लूंगा तो ये नाइन हो गए पॉजिटिव, नाइन हो गए पॉजिटिव क्योंकि यहां क्रॉस कर दिया नाइन को, और यहां पर इलेवन फैक्टर हो गए निगेटिव, तो ओवरऑल निगेटिव मिलेगा। यानी एक तरह से हम ऐसा भी बोल सकते हैं एफ एक्स इक्वल टू कि नाइन फैक्टर निगेटिव मतलब नाइन पॉजिटिव है नाइन एक्स, और इलेवन एक्स निगेटिव है मतलब माइनस टू एक्स, यानी आपको अगर एफ डैश एक्स करा आपने तो ठीक माइनस टू मिल गया। अच्छा ठीक यहां पर अगर मैं टेन ले लूं ठीक टेन ले लो तो क्या होगा कि टेन निगेटिव टेन पॉजिटिव तो कैंसिल ही हो जाएगा, यानी यही इसका पॉइंट ऑफ मिनिमा होगा, क्योंकि जैसे ही मैं इलेवन लूंगा यहां पर f x plus two x मिल जाएगा और यहां से पॉजिटिव हो जाएगा। यानी आपने एक बात समझी, ये निगेटिव, यहां पर डिफरेंशिएशन पॉजिटिव, ये आ गया हमारा पॉइंट ऑफ मिनिमा। अब जैसे ही टेन रखेंगे आप मिनिमम वैल्यू भी निकाल लेंगे। तो टेन आपने रखा तो देखिए क्या होगा, जब आप टेन रखेंगे तो टेन माइनस कितना, बहुत इजीली निकाल सकते हैं, नाइन एट से लेके वन तक प्लस टेन माइनस टेन हो गया जीरो, फिर यहां रखो टेन, तो यहां ऐसे सोचो टेन रखा तो टेन फिर नाइन से लेके फिर वन तक, राइट। यानी आप ऐसा भी बोल सकते हैं nine into nine plus one by two plus ten into ten plus one by two. Sigma n का बहुत बड़ा रोल है, टेन हो गया फाइव टाइम कैंसिल, तो फोर्टी फाइव ये cancel five time and fifty five and this is this is hundred, sorry ये पूरा हो गया हंड्रेड, यानी इसकी मिनिमम वैल्यू हो गई हंड्रेड। अगर number of factor even है इसमें तो, अगर नंबर ऑफ फैक्टर ऑड होते हैं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, जिस पॉइंट पर नेचर चेंज हुआ है वो आपको देखना होता है। यानी इसका बेसिक फंडा यही है कि आपको मैक्सिमम से मिनिमम जाना होता है। अब मैं आता हूं उस क्वेश्चन पे जिसके लिए आपको, जिसमें अक्सर आपको बहुत टाइम लगता है या बहुत कंफ्यूजन होता है, वो क्वेश्चन अब आप इसके वजह से बहुत सिंपल तरीके से कर पाएंगे। और याद रखिए, जब कोई भी आपको ऐसा लगे कि क्वेश्चन बहुत टफ है, लेंथी है या स्टेप समझ में नहीं आ रही, तो उसी का अगर छोटा क्वेश्चन या सिंपल क्वेश्चन को देखोगे और फिर टफ करोगे तो आपको मजा आएगा। मैंने अपने कोर्स में भी इस बात को बहुत ध्यान रखा, इसलिए बच्चे बहुत आराम से कंफर्टेबली आप लोग पढ़ पाते हो, आपको पता ही नहीं चलता आप टफ क्वेश्चन कब करना सीख जाते हो, क्योंकि उसकी बेसिक फाउंडेशन को इतना स्ट्रांग बना दिया कि आप टफ करना सीख जाओगे। कभी भी टफ पे जाओगे तो प्रॉब्लम बनी रहेगी। तो ये एक बिल्कुल फंडा याद रखिए कि टफ डायरेक्ट नहीं करने, और टफ कर ही नहीं पाएंगे आप, उसमें उलझ जाएंगे और परेशान होते हैं। सिंपल से टफ पे जाइए, पता ही नहीं चलेगा। जीरो स्टेप से चलना चालू करेंगे तो टेंथ स्टेप टेंथ फ्लोर पे भी चले जाओगे, हंड्रेड पे भी, पर डायरेक्ट अगर आप ट्वेंटी फ्लोर पे जाने का सोचोगे तो आप हमेशा ट्रैवल करोगे। इस बात को यहां पर याद करिए और इस कंसेप्ट को फॉलो करिए। तो सिंपल तरीके से जाइए, पहले स्लो खेलना चालू करिए। मैं हमेशा प्लेयर से कंपेयर करता हूं, फास्ट तो अपने आप सीख जाओगे, अगर आप स्लो ही नहीं खेल पाओगे तो फास्ट कैसे खेलोगे। ये एक फंडा आपको फॉलो करना है। अब मैं आता हूं आपके साथ नेक्स्ट क्वेश्चन पे, राइट। इसको आप पहले नोट कर लो। यस, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। देखिए क्या है, mod of x minus one, two x minus one, three x minus one। ये क्वेश्चन और अच्छा है और कंसेप्चुअल क्वेश्चन है, up to hundred x minus one, right, up to hundred x minus one. Again ध्यान रखिएगा, इसमें भी हम ग्राफ से समझें सबसे पहले, और मैं मान लीजिए थोड़ी देर के लिए x की वैल्यू ठीक जीरो रख दूं, ठीक जीरो रख दूं तो one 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 hundred time आया, यानी ये यहां पर हंड्रेड से स्टार्ट होने वाला है।
right. और अगर मैं इसके बाद ठीक वन रख दूं तो वन पे क्या होगा आप समझिए। अच्छा, इसका ब्रेकिंग पॉइंट है वन बाय टू, इसका वन बाय थ्री, इसका वन बाय फोर, यानी सबसे बड़ा पॉइंट है वन। लॉजिकली समझिए कि वन तो यहां कहीं आने वाला है और ठीक जीरो पे अगर हंड्रेड है और वन रखेंगे तो वन माइनस वन जीरो। अब देखिए जब आपने वन रखा होगा तो क्या होगा, two minus one one plus, आपको मिडिल मोस्ट वैल्यू बता रहा हूं, आपने ठीक वन रखा तो बताइए क्या होगा, टू से लेके नाइंटी नाइन तक, यानी इसका सम करना है तो ninety nine into ninety nine plus one hundred by two, right, यानी एक तरह से nine nine double zero by two four nine five zero, four two से कैंसिल करा, four time one nine time eight one five zero, यानी फोर नाइन फाइव जीरो इसका वन पर वैल्यू है। यहां पर हंड्रेड है और यहां पर फोर नाइन वन जीरो यानी कहीं ऊपर है। कुछ ग्राफ ऐसा बना रहा होगा, ठीक, हंड्रेड और नीचे कर सकते हैं, समझाने के लिए बता रहा हूं। अब आपको ये पॉइंट ढूंढना है, जैसे कि आपको one by two one by two यहां पर लेंगे, फिर one by three, one by four, one by five, one by six, up to one by hundred. अब इस क्वेश्चन को अगर आपने जो मैं तरीका बता रहा हूं वैसे सोचोगे तो बहुत जल्दी कर पाओगे, नहीं तो फिर वही ट्रबल होने वाली है जो बता रहा हूं। अच्छा, इस क्वेश्चन को जरा ये ध्यान रखिए कि यहां पर वन बाय हंड्रेड है और यहां पर वन है, तो इस क्वेश्चन को कुछ अगर हम उल्टे तरीके से लिख लें तो कंसेप्ट बनाना मेरे लिए आसान होगा। मतलब यहां से ब्रेकिंग होगी चालू, hundred x minus one, ninety nine x minus one, right, eighty eight ना sorry ninety eight x minus one up to x minus one, okay. अब ये इस हंड्रेड एक्स माइनस वन, अब आप पहला केस लेंगे x less than one by hundred, तो आपको पता है ये पूरा निगेटिव मिलेगा। फिर आप लेंगे x less than one by ninety nine, आपको पता है ये पूरा निगेटिव होगा। तो लॉजिक क्या होना चाहिए इसका? लॉजिक ये होना चाहिए कि हम सिंपलेस्ट वे में कैसे जाएं। तो देखिए अगर मैं इन सबको ऐड करूं तो ये वन है, ये टू है, थ्री है, ऐसे चलता जाएगा। मतलब इसके ठीक पहले होगा two x minus one, three x minus one, four x minus one. तो आप एक तरह से one plus two plus three up to hundred तक को ऐड कर रहे हो। करिए जरा ऐड। तो अगर मैं, क्योंकि मुझे ये देखना है कि कब निगेटिव से पॉजिटिव हो रहा है, वो पॉइंट ढूंढना है। तो one plus two plus three plus four up to hundred. तो जैसे ही मैंने इसको ऐड किया तो hundred into hundred and one by two. अगर आपको कैलकुलेशन कम करनी, देखिए one hundred and one into fifty, right, ये हुआ फाइव, ये हुआ जीरो, ये हुआ फाइव और ये भी हो गया जीरो, यानी लॉजिकली फाइव जीरो फाइव जीरो। अब ये बात आपको समझ में आ गई होगी जब मैंने इसका मल्टीप्लाई किया फाइव जीरो फाइव और एक जीरो और वन, इसको अगर मैं आधा कर दूं तो टू फाइव टू फाइव होता है, यानी जहां पर भी x की जिस वैल्यू पर टू फाइव टू फाइव को ये क्रॉस करेगा नेगेटिव से ये पॉजिटिव चला जाएगा। समझिएगा कि अगर मैं सबसे पहले x less than minus hundred लेता तो पूरे के पूरे नेगेटिव मिलते, मतलब मुझे कुछ fx ऐसा मिलने वाला होता minus five zero five zero x plus hundred, और फिर मैं इसको डिफ्रेंशिएट करता तो मुझे ये नेगेटिव मिल गया। यानी पूरा फंडा इस पे बेस्ड है कि कब डिक्रीजिंग से कब डिक्रीजिंग से वो इंक्रीजिंग पे जाता है, तो कहां तक। फिर इसके आगे गए, फिर आपको पता अच्छा क्या होगा, एक चीज समझिएगा, यहां पर हंड्रेड है, नाइंटी नाइन है, यानी यहां पर दो टर्म का समेशन ही वन नाइंटी नाइन है, जबकि यहां पर वन है, फिर टू है, फिर थ्री है। इसका मतलब इसमें मिडिल मोस्ट से तो ऊपर चले जाइए, मतलब पचास का तक नहीं सोचिए, साठ सत्तर तक देख लीजिए। अब आप सत्तर अगर लेते, मान लीजिए मान लीजिए कि x की वैल्यू वन बाय सेवेंटी लेते, थोड़ी देर के लिए सोचिए, तो ये सेवेंटी टर्म तक ये सेवेंटी टर्म तक क्या होता ये देखना होगा हमें, और वो आगे क्या होता, मतलब हमें निगेटिव से पॉजिटिव जाना है, बेसिक लॉजिक ये है। तो आपने मान लो x की वैल्यू रखी होती वन बाय सेवेंटी, ठीक है। अब वन बाय सेवेंटी रखी होती तो क्या होता बताइए, आप लिखते हंड्रेड, मतलब आप उसको ऐड करते हुए देख लो कि क्या क्या मिलता जाएगा, तो आप ये सब के सब पॉजिटिव मिल जाते, बाद वाले आपको निगेटिव मिलना स्टार्ट हो जाते, राइट, यस। तो अब ये बात आती है दिमाग में कि वन बाय सेवेंटी ही क्यों लिया है, क्योंकि समझिएगा आप जब वैल्यू रखते हैं, जैसे ये रखा आपने one by seventy minus one, इसका नेचर निगेटिव है, one by seventy minus one इसका नेचर भी निगेटिव है, तो हमें ये देखना है कि ये कब क्रॉस करेगा। तो सपोज ये वन बाय सेवेंटी लिया होता तो क्या होता, वन सिक्सटी लिया होता तो क्या होता, x की वैल्यू मान लो वन बाय सिक्सटी ली होती तो क्या होता, वन बाय सिक्सटी ली होती तो पहले सिक्सटी टर्म, तो आप यही करते ना, sixty into sixty plus one by two, आपने ये जैसे करा तो ये थर्टी हो गया, ये हो गया सिक्सटी वन इंटू थर्टी। देखो लॉजिक से समझ में आता है ये एटीन हंड्रेड के आसपास हुआ, ये देखिए थ्री और वन एट जीरो, हमें इसको क्रॉस करना है। अब बात आती है कि मान लीजिए मैं वन बाय सेवेंटी लेता, ये फिगर जल्दी कैलकुलेट होते हैं तो seventy into seventy plus one by two, यानी एक तरह से ये होता सेवेंटी, ये थर्टी फाइव हो जाता, तो seventy one into thirty five right. Multiply कर लीजिए। मल्टीप्लाई करने का इजी टेक्निक आप यूज करा करें, सेवेंटी प्लस वन ही लिखें इंटू थर्टी फाइव, तो देखिए क्या आ जाएगा। ये आ गया थर्टी फाइव प्लस, ये देखिए फाइव सेवन सेवन फाइव जो थर्टी फाइव फाइव, ऐसे कर रहा हूं मैं, थर्टी फाइव इंटू सेवेंटी, थोड़ी कैलकुलेशन लगेगी, तो ये आ गया thirty five three twenty one plus three twenty four and zero, two four five zero plus thirty five यानी टू फोर एट फाइव। इसका मतलब अभी भी क्रॉस नहीं किया, सेवेंटी से बड़ा हो सकता है। अब मैंने मान लीजिए कि सेवन, अब इसके आसपास ही होना चाहिए, इसको क्रॉस करना है, आप समझिए नेगेटिव से पॉजिटिव पहुंचाना है। अब मान लो मैंने लिया सेवेंटी वन, अब वो भी देख लेते हैं। तो अगर मैंने सेवेंटी वन लिया होगा तो क्या होगा, seventy one into seventy two by two, n into n plus one by thirty six. अब देखिए आप करिए seventy plus one into thirty six, तो देखिए ये आ गया थर्टी सिक्स, और सेवेंटी इंटू थर्टी सिक्स करेंगे तो कितना आ जाएगा, टू फोर आ जाएगा, three twenty one plus four twenty five, two five two zero plus thirty six, ये क्रॉस कर गया, यानी x equal to one by seventy one इसका पॉइंट ऑफ मिनिमा होगा। जैसे ही मिडिल मोस्ट को क्रॉस करे, क्योंकि जब तक मिडिल मोस्ट को क्रॉस नहीं करेगा निगेटिव चलता रहेगा या फिर पॉजिटिव चलता रहेगा। तो हमारा फंडा यही है इसमें कि हम ये ध्यान रखें कि कब ये निगेटिव से पॉजिटिव हो रहा है, जहां निगेटिव से पॉजिटिव हुआ वो पॉइंट ऑफ मिनिमा छोड़ गया। अब आपको मान लो इसकी मिनिमम वैल्यू बतानी है, और मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आप इसके आगे पीछे के पॉइंट रख के देख सकते हैं और बहुत इजीली कैलकुलेशन कर सकते हैं, वो कंसेप्ट भी समझाता हूं। तो अब आपको ये मिल गया कि x equal to one by seventy one इसका पॉइंट ऑफ मिनिमा है, यानी ये जो भी कुछ है सबसे कम वन अपॉन सेवेंटी वन पे देता है। अब देखिए मैं आपको बताता हूं कि कैसे रखी जाएंगी वैल्यू। जब वन अपॉन यहां पर कहीं पर seventy one x minus one भी होगा, राइट, ठीक, जब वन अपॉन सेवेंटी वन रखेंगे तो जीरो होगा, और इसके पीछे क्या होगा समझ लीजिए, सारा कंसेप्ट इस पे बेस्ड है, बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है, समझने की जरूरत है। और seventy minus seventy x minus one, अब आपने रखा वन बाय सेवेंटी वन। सोचिए आपने जब one by seventy one hundred minus one रखा तो क्या हुआ होगा, hundred minus seventy one by seventy one, L C M seventy, ये कितना मिला ट्वेंटी नाइन, राइट, ये कितना मिला ट्वेंटी नाइन। तो आपको एक तरह से मिला twenty nine by seventy one. अब इसमें जब आपने सेवेंटी वन रखा तो एक ही काम है, यानी twenty eight by seventy one, और ठीक जब यहां सेवेंटी वन रखा होगा तो देखिए क्या होगा, वन बाय सेवेंटी वन यानी वन अपॉन सेवेंटी वन, और ये सब प्लस में है, कहीं मल्टीप्लाई दिख जाए तो कंफ्यूज मत होना, बाय मिस्टेक हो सकता है। अच्छा यहां पर ठीक जीरो मिला, प्लस प्लस, अब यहां पर आ जाइए, यहां पर जब one by seventy one by one by seventy one लिखते तो ये मिलता वन अपॉन सेवेंटी वन, यानी वन अपॉन सेवेंटी वन, फिर मिलता two upon seventy one, three upon seventy one, up to जब लास्ट में रखते one upon seventy one minus one तो आप लिखते one minus seventy one upon seventy one, right. यानी बेसिकली सेवेंटी मिलता, सेवेंटी बाय सेवेंटी वन। एक और लॉजिक बताता हूं, ये वन से सेवेंटी है, ये वन से ट्वेंटी नाइन है, इसका सम अगर मैं करूं तो ये होता है नाइन्टी नाइन। बिल्कुल सही है, क्योंकि ये वन से लेके हंड्रेड फैक्टर्स हैं, एक फैक्टर ने जीरो कर दिया तो बाकी फैक्टर्स का पूरा समेशन नाइन्टी नाइन आना चाहिए। अगर कहीं मिस्टेक हो रही है तो कैच करने का तरीका है। और अब मैं इसके आगे पीछे की वैल्यू आपको बहुत क्विकली बता पाऊंगा। अब समझिए कि इसका डिनोमिनेटर तो वन बाय सेवेंटी वन ही हो गया। ये एक तरह से सिग्मा ट्वेंटी नाइन है, मतलब n one to twenty nine है, और ये sigma one to n equal to one to seventy है सिग्मा एन। बस अगर मैं यहां पर यहां पर अगर मैं सेवेंटी ले रहा होता तो थर्टी से स्टार्ट हो जाता, वो सिक्सटी नाइन पे खत्म हो जाता। ये इसका प्रॉपर फंडा है, वही कंसेप्ट समझना है। तो अब आप समझिए वन बाय सेवेंटी वन के बाद अगर मैं बात करूं तो आप लिखते हैं twenty nine into twenty nine plus one by two plus seventy into seventy one by two, right. ये होता है वन बाय सेवेंटी वन, ये हो गया thirty by two fifteen, twenty nine into fifteen plus thirty five into seventy one. एक चीज याद रखिएगा, आगे चल के सेवेंटी वन का हमें डिवाइड भी करना है, राइट। आप मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाई करना हो तो thirty minus one into fifteen लिख लीजिए, फायदा आप लिखेंगे फिफ्टीन माइनस का फिफ्टीन थ्री जा forty five, four fifty minus of fifteen यानी फोर थर्टी फाइव प्लस, ऐसे ही यहां पर करना हो तो सेवेंटी वन इंटू, वैसे अभी करा था हमने पर फिर भी करना हो तो seventy plus one into thirty five, ये देखिए थर्टी फाइव सेवन फाइव जा thirty five five three twenty one plus three four two four five zero, तो टू फोर एट फाइव जो हमने निकाला था, राइट। इसको ऐड कर लीजिए, कहीं कैलकुलेशन मिस्टेक हो गई तो जरूर चेक कर लीजिएगा, पूरा ध्यान रखता हूं, पर अभी मेरा आपको कंसेप्ट समझाने का, का दिमाग में ये फाइव इसमें ऐड किया तो नाइन्टी, टेन ऐड किया तो कितना हो जाएगा फिफ्टीन ही इसका ले लो, सीधा सीधा फिफ्टीन ले लो तो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड, तो ये मिला फोर ट्वेंटी। देखिए ट्वेंटी फाइव हंड्रेड फिफ्टीन ले लिया तो ये बचा कितना फोर ट्वेंटी, फोर ट्वेंटी और ऐड कर दीजिए तो टू नाइन सॉरी टू ये सॉरी फोर ट्वेंटी इसमें ऐड कर दीजिए तो ये मिल गया आपको zero two nine two, two nine two zero by by seventy one. This is the right answer. अब आपको कम इसके पहले और बाद की वैल्यू को आप चेक कर सकते हैं, ये इसका प्रॉपर तरीका है, राइट। नोट कर लीजिए क्वेश्चन को।
यस, तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए तो इस तरह से आप इन क्वेश्चंस को बहुत अच्छे से कंसेप्ट बना सकते हैं। आपको केवल ये देखना होता है कि मिडिल मोस्ट वैल्यू लगभग जहां से नेचर फंक्शन का नेगेटिव से पॉजिटिव हो जाए वो कौन सा रूट्स हो सकता है, और जैसे ही वो आप कैच कर लेंगे आप उसके आसपास के रख के भी इस ढंग से निकाल सकते हैं। और करिएगा प्रैक्टिस, उससे कंसेप्ट बनेंगे। जैसे एक और क्वेश्चन है, इस तरह का क्वेश्चन एक बार two x minus one plus three x minus one plus four x minus one up to one one nine x minus one. अब जैसे बोला जाए इसकी मिनिमम वैल्यू m है तो find m, find root of m, ऐसे कुछ भी आ सकते हैं इंटीजर वैल्यू क्वेश्चन में। अब आपको ये भी समझ में आ गया टाइम कंज्यूमिंग है, तो ऐसे क्वेश्चंस कंसेप्चुअल कंसेप्ट बनाने के लिए ठीक है, पर एग्जाम में अटेम्प्ट करने वाले क्वेश्चन नहीं होते, बिल्कुल लास्ट अटेम्प्ट वाले क्वेश्चन होते हैं। अब देखिए इस क्वेश्चन को हम समझें तो फिर एक बात समझें कि हम स्टार्ट इसको रिवर्स ऑर्डर में करें क्योंकि छोटी वैल्यू यहां है, ऐसा है ये एक तरह से ऐसा सोच सकते हैं। क्वेश्चन बिल्कुल पिछले जैसा ही है और x minus one समझें तो ठीक, अगर मैंने जीरो रखा होता तो इसमें वन से लेके देखिए वन से लेके वन वन नाइन तक है, यानी अगर जीरो रखा होता तो सीधा वन वन नाइन मिलता, और वन रखा होता, ठीक वन रखा होता तो वन माइनस वन जीरो, यहां पे स्टार्ट होता one two three up to one one eight तक मिलता, यानी यहां कहीं ऊपर चला जाता ये, और ऐसा कुछ आप समझ लीजिए वन वन नाइन यहां है, ऐसा कुछ कर मिल रहा होता। अब आपको वो कंसेप्ट देखना है कि किस पर इसका मिनिमम मिलेगा। अच्छा, ब्रेकिंग पॉइंट आपको समझ में आते हैं कि वन है, वन बाय टू है, वन बाय थ्री है, वन बाय फोर है, up to one upon one one nine है। और जब less than one one nine लिखेंगे तो निगेटिव मिलेगा, तो निगेटिव से पॉजिटिव कब मिलेगा ये चेक करना है, तो one plus two plus three up to one one nine को ऐड कर दीजिए। तो सबसे पहले इसको जैसे ही ऐड करेंगे तो one one nine into one one nine plus one by two, इसको डायरेक्ट और लिख दिया करो one one nine into sixty, ये हो गया फोर, सिक्स नाइन जो fifty four, four five and one one seven one four zero. यानी हमें यह समझ में आ गया कि seven one four zero total summation है। अब निगेटिव पॉजिटिव देखना, तो इसका मिडिल मोस्ट कर दीजिए, तो अगर डिवाइड करूं तो थ्री फाइव सेवन जीरो, जिस किसी वैल्यू पे भी थ्री फाइव सेवन जीरो को क्रॉस कर रहा होगा वो हमें मिडिल मोस्ट वैल्यू मिल रही होगी। अब इसमें हम क्या करने वाले हैं वो समझें। जैसे मान लो कि पिछले क्वेश्चन में आपने एक चीज देखी थी कि हमने सेवेंटी तक गए थे, यहां पर क्योंकि वन नाइंटी है तो एट्टी पे जाते हैं। तो अगर मैं आपसे बोलूं कि एट्टी करो तो eighty into eighty one by two ही करने वाले हैं, बहुत जल्दी हो जाएगा। तो एट्टी वन इंटू फोर्टी। अब देखिए अगर आप लॉजिक से भी चलेंगे तो फोर, ये थ्री टू फोर जीरो, यानी ये थ्री फाइव सेवन जीरो को क्रॉस नहीं कर रहा है।
अस्सी कर नहीं रहा है, नब्बे लेता थोड़ी देर के लिए तो इक्यानवे बाई टू ये पैंतालीस हो जाता, तो पैंतालीस मतलब हो गया। देखिए अगर आप लॉजिक से ही चलें तो ये क्रॉस कर जाएगा। कैसे? क्योंकि यहां पर ये फोर ये ऐसा था पहले, तो ये ध्यान रखिए जब नब्बे लिया तो नब्बे, इक्यानवे बाई टू मतलब इक्यानवे इंटू फोर्टी फाइव, राइट। करिए आप, क्या मिलेगा आपको? अगर आप इसको करना चाहें तो नब्बे प्लस वन इंटू फोर्टी five से कर लीजिए। देखिए ये फोर्टी फाइव आ गया, ये हो गया नाइन फाइव या forty five five four thirty six plus four forty, ये देखिए ज़्यादा हो गया और काफ़ी ज़्यादा हो गया, यानी हम इसके मिडिल मोस्ट पे जाएं तो हमारे लिए कुछ आसान हो सकता है। तो मिडिल मोस्ट मतलब अब हम देखते हैं पचासी पे देख लें, चौरासी पे देख लें, तिरासी पे देख लें। सपोज मैं पचासी पे देखूं तो पचासी into eighty five plus one eighty six by two, यानी पचासी इंटू ये टू का डिवाइड किया थ्री, फोर्टी थ्री। करिए जरा मल्टीप्लाई। अब मल्टीप्लाई करने के आपके अपने अपने तरीके हो सकते हैं, आप जिससे कंफर्टेबल हो उससे कर दीजिए, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, राइट। यहां पे किया तो ये हो गया eighty, one sixty, two forty, तो टू फिफ्टी फाइव प्लस ये हो गया जीरो। अब देखिए जीरो टू फोर एट जा thirty two plus thirty two plus two thirty four, yes ये देखिए क्रॉस कर गया थ्री सिक्स फाइव फाइव, ये क्रॉस कर गया, यानी मुझे ऐसा लगता है कि पचासी इसका करेक्ट पॉइंट हुआ। अब आप इसके पीछे और इसके आगे जाके चेक कर सकते हैं, राइट। ये एक आपको करना पड़ेगा कि अगर मान लो चौरासी होता तो चौरासी इंटू, अब ये जो कैलकुलेशन होती है ये आपका टाइम बढ़ा देती है, इसलिए मैं आपको ये बोलूंगा कि आपको एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो ये टाइम कंज्यूमिंग क्वेश्चंस होते हैं। इसको डिवाइड किया तो फोर एंड ये this is two, forty two, eighty five into forty two, तो ये हो गया देखिए one seventy, one sixty plus ये हो गया, और यहाँ पे करिए ये हो गया देखिए पहले तो एक जीरो, फिर फोर के साथ करिए zero and two, thirty two plus two thirty four. देखिए ये नहीं हो रहा है, थ्री फाइव, ये ठीक थ्री फाइव सेवन जीरो ही हो रहा है, ओके। तो इसका मतलब एट्टी फोर भी हो सकता है और एट्टी फाइव भी हो सकता है, दोनों पे वैल्यू मुझे लगता है सेम मिलेंगे क्योंकि ठीक एट्टी फोर भी है यहां पर, राइट। अब इन दोनों पे मैं आपको वैल्यू निकालना भी सिखाऊंगा। ये बिल्कुल वैसे ही क्वेश्चन हुआ जैसे mod x minus one mod x minus two, यानी यहां पर एक प्लेस ऐसा मिल रहा है जिस पर ठीक ये कांस्टेंट हो रहा होगा, आधे प्लस आधे माइनस कैंसिल हो रहे होंगे। अब यहां पर अगर मैं देखूं तो मुझे मान लो अब चौरासी पचासी दोनों पे मैं आपको कंसेप्ट समझाता हूं। आपको पॉइंट मिल गया है, एक चौरासी और एक है पचासी। चौरासी पे देख लें, पचासी पे देख लें। सबसे पहले अगर मैं बात करूं कि मैं ठीक चौरासी रख रहा होता तो क्या होता, चौरासी रखे यानी वन बाय एट्टी फोर रखना है, याद रखिएगा।
One by eighty four, not eighty four, ये तो हम क्योंकि जब रूट्स लेते हैं तो वन अपॉन होते हैं, ये एडिशंस कर रहा था मैं, तो आपने वन अपॉन एट्टी फोर रखा तो देखिए क्या होगा, one one nine upon eighty four minus one. अच्छा, यहां पर कहीं एक ऐसी जगह भी होगी जो eighty four x minus one की होगी, यहां पर eighty five x minus one होगा और यहां पर eighty three x minus one होगा। इससे आप पूरे कंसेप्ट बना सकते हैं बहुत ही इजीली। तो ये जैसे ही आपने रखा तो one one nine minus eighty four upon eighty four, right. अब आपने इसको माइनस किया तो sixteen plus nineteen twenty thirty five आया, तो इसका मतलब ये मिला thirty five upon eighty four plus thirty four upon eighty four, mod है तो पॉजिटिव, और यहां पर जाके जब एट्टी फोर रखेंगे तो वन बाय एट्टी फोर। ये सीधा सीधा लॉजिक है। यहां पर जब स्टार्ट करेंगे एक बीच में जीरो आएगा, फिर प्लस आएंगे हम, तो अब हमने यहां पर प्लस यहां पे चालू करा तो वन बाय एट्टी फोर अगर यहां रख रहे होते हम तो बताइए क्या होता है, one by eighty four minus one, यानी आप यहां से भी निकाल सकते हो कि लास्ट और प्लस क्या मिलेगा eighty three by eighty four, यानी आप one by eighty four one two by eighty four से लेके eighty three by eighty four तक मिलेगा। कभी भी कंफ्यूजन हो तो eighty three plus thirty five आप ऐड कर लीजिए, eight plus one, one one eight is right, क्योंकि टोटल वन वन नाइन है, एक फैक्टर जीरो हो रहा है मिडिल मोस्ट। ये भी तरीका होता है, यानी आप क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते जाएंगे तो स्टेप्स अपने आप आपकी इजी होती जाएंगी। अब आप इसको ऐड कर लीजिए, denominator one by eighty four छोड़ दीजिए, वो तो आना ही है। ये सिग्मा थर्टी फाइव है, यानी thirty five into thirty five plus one by two, ये एटी थ्री है तो eighty three into eighty four by two, right. तो ये हो गया one by eighty four, this is thirty five into eighteen, this is eighty three into ये हो जाएगा एटी फोर मतलब फोर्टी टू, फोर्टी टू। अगर कोई भी चीज कैंसिल हो रही तो कर देना चाहिए जिससे कैलकुलेशन कम हो जाए। जैसे अगर हम ध्यान दें तो ये इससे टू भी निकलता है और ये थ्री के मल्टीपल्स भी हैं। यस, तो ये कितना हो गया देखिए वन अपॉन एटी फोर, इसको भी चाहें तो फोर्टीन इंटू सिक्स लिख सकते हैं, thirty five into six into three, जितनी कैलकुलेशन कम कर सकते हैं, eighty three into six into seven. एक देखिए सिक्स भी cancel, one by fourteen, thirty five into three यानी hundred and five plus eighty three into seven कर लीजिए, वन टू ये हो जाएगा fifty six plus two fifty eight, five eighty one, तो ये हो जाएगा six eighty six by fourteen, fourteen से कैंसिल करिए, फोर्टीन फोर जा फिफ्टी सिक्स, फोर्टीन फिफ्टी सिक्स, ये हो गया nine, forty nine, right. Six eighty six by fourteen यानी फोर्टी नाइन, ये वैल्यू आपके पास आई। अब अगर हम समझे इसमें कि मान लीजिए अब आपको ये तो समझ में आ गया था कांस्टेंट है इसलिए यही इसकी मिनिमम वैल्यू होगी। तो अगर आपसे m पूछा है तो उनचास होगा। एक और बात कि अगर अंडर रूट m पूछा होता तो आप बोलते सेवन, राइट। अब इसको अगर हम ऐसे सोचें कि अब आपके दिमाग में आ सकता है कि पचासी पे क्या होगा, तो मैं आपको बता दूं क्योंकि नेचर चेंज हो रहा है, पचासी पे भी ये वैल्यू सेम हो सकती है जैसे दो वैल्यू मिली थी, यानी वन बाई एटी फोर और वन बाई एटी फाइव पर, राइट। तो अगर मान लो आप पचासी रख रहे होते तो कोई चेंज नहीं करना पड़ता ज्यादा, वन बाई एटी फाइव रख रहे होते तो ये चौंतीस हो जाता, क्योंकि देखिए यहां पर वन बाई एटी फाइव रख रहे होते तो ये चौरासी आता, ये चौरासी आता तो इसका मतलब यहां पर ये चौंतीस हो जाता, एक वहां बढ़ेगा तो एक यहां कम होगा, यानी आपको वन से लेके अब ये आप करिएगा चौंतीस तक का समेशन करना है, प्लस वन से लेके आपको चौरासी तक का समेशन करना है बाय पचासी। जब आप करेंगे तो आपको आंसर मिल जाएगा। नोट कर लीजिए क्वेश्चन को। तो इस तरह के बेसिक क्वेश्चन का एक बिल्कुल सिंपल लॉजिक है कि आप मॉडुलस फंक्शन को मिनिमम से मैक्सिमम जब ले जा रहे होते हैं तो आपको वो मिनिमम वैल्यू छोड़ना होती है कि कहां पर मिलेगी, तो आपको पॉजिटिव निगेटिव से जैसे ही वो खत्म होता है, यानी इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग के कंसेप्ट से अगर ये क्वेश्चन करेंगे तो बहुत जल्दी होगा। और कंसेप्ट बनाने के लिए आप इसके आगे पीछे की वैल्यू जरूर निकालिए, जिससे कि आपके लॉजिक भी क्लियर हो, कंसेप्ट भी क्लियर हो।